हेलो गाइस, स्वागत है आपका Amrita cuisine में और मैं आज आपके साथ एकदम क्रिस्पी मार्केट जैसा बनाना का चिप्स की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आप इसे काफ़ी आसानी से बना सकते हैं, बहुत ही झटपट बन जाता है, बस पाँच से सात मिनट का ही समय लगता है। अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगेगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैं तीन केले ली हूँ और इसे मैं दोनों साइड से मैं केले को कट कर लूँगी। आप चाहें तो बहुत सारे केले से भी केले का चिप्स बना सकते हैं और इसे एक महीने के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं एयर टाइट कंटेनर में। मैं देखिए दोनों साइड के पार्ट को कट कर ली हूँ। अभी मैं इसे छील लूँगी। इसका छिलका अच्छे से हटा लेना है, देख सकते हैं। मैं इसी तरीके से सारे केले से छिलके को हटा लूँगी। देखिए मैं सारे केले से छिलके को हटा ली हूँ और इसे अच्छे से वॉश कर ली हूँ, मतलब धो ली हूँ। केले का चिप्स बनाने में बहुत ही कम मेहनत, कम टाइम लगता है, बहुत झटपट बन जाता है। एकदम कुछ ही मिनटों में आप इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं और काफ़ी टेस्टी लगता है। अभी मैं एक बाउल ली हूँ, इसमें ली हूँ थोड़ा सा पानी। अभी मैं इसमें डालूँगी आधा चम्मच हल्दी पाउडर। इससे ना चिप्स में बहुत ही प्यारा कलर आता है। आप चाहें तो डालिए, नहीं तो इसके बगैर भी बना सकते हैं। खाली नमक का घोल बना लीजिए। मैं आधा चम्मच यहाँ नमक डाली हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। देखिए घोल बिल्कुल तैयार हो चुका है। अभी मैं गैस पे चढ़ा दी हूँ कढ़ाई को और इसमें डाल रही हूँ तेल। जिस तेल में हमें फ्राई करना है मैं वही तेल डाल रही हूँ। आप कोई भी तेल में इसे फ्राई कर सकते हैं। देखिए मैं तेल को डाल दी हूँ। तेल को अच्छे से गर्म होने देना है, एकदम गर्म होने देना है। गैस का फ्लेम हाई रखना है। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अभी मैं कद्दूकस करने वाला ली हूँ और देखिए इस तरीके से ऊपर मैं कद्दूकस कर रही हूँ और नीचे चिप्स जो है ना एकदम ऐसे ही डायरेक्ट तेल में ही हमें घीसना है। एक बार में जितने फ्राई होंगे उतने मैं घीस लूँगी। चिप्स जितना बनाने में आसान है, खाने में उतना ही क्रिस्पी टेस्टी लगता है, बहुत ही अच्छा लगता है ये चिप्स। तो देखिए बहुत कम मेहनत में आप इस तरीके से चिप्स को बना सकते हैं, बहुत झटपट बन जाता है, बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा सामान लाने की ज़रूरत नहीं है। बस केला चाहिए और इसे फ्राई करने के लिए तेल चाहिए, बस केले का चिप्स बहुत ही जल्दी तैयार हो जाता है। अब मैं इसे हाई फ्लेम पे फ्राई कर रही हूँ, गैस का फ्लेम हाई ही रखना है। आप चूल्हे पे अगर फ्राई कर रहे होंगे तो चूल्हे का हीट भी तेज़ ही रखिएगा, तभी जो चिप्स है ना बहुत ही क्रिस्पी और बढ़िया बनेगा। देखिए मैं एक मिनट के लिए इसे फ्राई कर ली हूँ। अभी मैं इसमें डालूँगी जो घोल बना कर रखी थी हल्दी और नमक का, उसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, दो से तीन चम्मच ही डालना है। अगर बहुत ज़्यादा अभी घोल डालिएगा तो वो बहुत ज़्यादा नमकीन हो जाएगा चिप्स।
और मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। देख सकते हैं, हल्दी डालने से चिप्स का कलर बहुत ही बढ़िया आता है, एकदम सुनहरा कलर आ जाता है चिप्स में। आप चाहें तो चिप, हल्दी पाउडर डालिए, नहीं तो बिना हल्दी पाउडर के भी चिप्स आप बना सकते हैं। इसी तरीके से हमें फ्राई करना है। इसे फ्राई करने में थोड़ा सा टाइम लगता है, क्योंकि जब तक ये क्रिस्पी नहीं होगा तब तक हमें बिल्कुल निकालना नहीं है और हाई फ्लेम पे ही चिप्स को फ्राई करना है। देख सकते हैं मैं इसे अच्छे से फ्राई कर रही हूँ चिप्स को। थोड़े देर बाद एकदम कलर चेंज हो जाएगा, देखिएगा। हल्दी डालने से तेल का कलर भी काफ़ी चेंज हो चुका है और चिप्स का भी कलर चेंज हो चुका है, यानी केले का। देखिए इसी तरीके से थोड़े देर और हमें फ्राई करना है। थोड़े देर बाद ही देखिए चिप्स का कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है, एकदम क्रिस्पी चिप्स तल चुका है। अभी मैं इसे साइड करके निकाल रही हूँ, जिससे एक्स्ट्रा तेल कढ़ाई में ही रह जाएगा। और मैं इसी तरीके से सारे चिप्स को एक थाली में निकाल लूँगी। देखिए ना, बन गया ना बहुत ही झटपट। और मैं बाकी के चिप्स को इसी तरीके से फ्राई करूँगी। तो मैं उसका थोड़ा सा शेप चेंज कर रही हूँ, वो गोल वाला मैं चिप्स बनाई हूँ। अभी मैं एक केले में तीन टुकड़े लगा दी हूँ, देखिए। और मैं अभी एक टुकड़े को ले रही हूँ और इसको इस तरीके से घिसूँगी, देखिए इस तरीके से। आपको जो भी शेप पसंद है उस शेप में चिप्स को बना सकते हैं। देखिए इस तरीके से मैं इसे डायरेक्ट गरम तेल में कद्दूकस कर रही हूँ। एक बार में जितना आएगा उतना को मैं घिस ली हूँ, देखिए। और मैं इसे हाई फ्लेम पे ही एकदम क्रिस्पी होने तक फ्राई करूँगी। अभी मैं इसमें डालूँगी हल्दी और नमक का जो घोल है उसे। देखिए मैं डाल दी हूँ तीन चम्मच, इससे ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो बहुत ज़्यादा नमक हो जाएगा चिप्स में, तो खाने में अच्छा नहीं लगेगा। अभी मैं इसे चलाते हुए एकदम क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लूँगी। थोड़े देर बाद ही देख सकते हैं इसमें कलर कितना चेंज हो चुका है। ये चिप्स बहुत जल्दी ही फ्राई हो जाता है, बहुत कम टाइम, बहुत कम मेहनत में ये रेसिपी जो है ना तैयार हो जाता है। तो मैं इसे चलाते हुए एकदम क्रिस्पी होने तक फ्राई करूँगी। देख सकते हैं इसमें कलर काफ़ी चेंज हो चुका है, एकदम क्रिस्पी ये फ्राई हो चुका है। अभी मैं इसे साइड करके निकाल लूँगी। देखिए बहुत ही बढ़िया चिप्स, बहुत ही झटपट ये तैयार हो चुका है। अभी मैं तीसरा शेप बनाने जा रही हूँ चिप्स के लिए। उसके लिए केले को साबुत ही लेना है, काटना नहीं है और इसे लंबा लंबा घिसना है। देख सकते हैं गरम तेल में एकदम लंबा लंबा इसी तरीके से घिसना है।
और इसे भी एकदम अच्छे कलर आने तक फ्राई करना है, देख सकते हैं। मैं सारे केले को देख सकते हैं घिस ली हूँ, एक बार मैं जितना फ्राई करूँगी उतना। और मैं इसमें अभी डालूँगी हल्दी और नमक का घोल। इससे बहुत ही अच्छा इसमें कलर भी आ जाएगा और नमकीन लगेगा। और मैं इसे एकदम हाई फ्लेम पे फ्राई करूँगी। आपको जो भी शेप पसंद है उस शेप में आप चिप्स को बना सकते हैं, स्टोर करके रख सकते हैं। बहुत ही झटपट बन जाता है, बहुत ही कम मेहनत में। और इसे भी एकदम क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। थोड़े देर बाद ही देख सकते हैं इसका कलर काफ़ी चेंज हो चुका है। इसी तरीके से चलाते हुए आप देखिए इसमें कलर काफ़ी प्यारा आ चुका है। अभी जो चिप्स है ना अच्छे से फ्राई हो चुका है। देखिए ऐसा ही एकदम फ्राई करना है। और अभी मैं इसे निकालूँगी। मैं इसे साइड करके निकाल रही हूँ। देखिए जिससे एक्स्ट्रा तेल कढ़ाई में ही रह जाएगा।
देखिए मैं सारे चिप्स को फ्राई कर ली हूँ। इसको टेस्ट के बढ़ाने के लिए ऊपर से आप चाट मसाला पाउडर भी छिड़क सकते हैं। बहुत ही क्रिस्पी और बढ़िया चिप्स तैयार है। अगर वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.